अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Kaima Bibi's kitchen में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं chicken kofta. इसके लिए 500 ग्राम चिकन लिए, उसमें ऐड कर रहे हैं 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्च पेस्ट और 2 टेबलस्पून ऑनियन पेस्ट और एक अंडा। चिकन को हमने मिक्सर जार में ब्लेंड कर लिए थे और इसमें ऐड किए कसूरी मेथी और 1 टीस्पून काला नमक और हाफ टी स्पून काला मिर्च। अब इसमें ऐड कर रहे हैं बिस्कुट, ब्लेंड कर लेंगे। इस तरह तोड़ के मिक्सर जार में ब्लेंड करके ऐड करेंगे। बिस्कुट को हमने पाउडर बना लिए। अब इसमें ऐड करके अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, मिक्स कर लिए। अब थोड़ा हाथों में तेल लेके गोल गोल बॉल जैसा बना लेंगे। इस तरह से बना रहे हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। थोड़ा हाथों में तेल लेके इस तरह छोटा-छोटा बॉल बना लेंगे। इस तरह सब हमने बना लिए, आप देख सकते हैं दोस्तों। अब हम कढ़ाई में राइस ऑयल अच्छी तरह गरम कर लिए। ऑयल गरम हो चुका है। अब हम इसमें फ्राई कर लेंगे। हल्के हाथों से थोड़ा पलट देंगे। लो फ्लेम में फ्राई करेंगे।
आप देख सकते हैं दोस्तों, फ्राई कर लिए। अब हम प्लेट में उठा लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, सब फ्राई कर लिए चिकन बॉल। अब प्लेट में उठा लेंगे। ऑयल कम करके फोर टेबलस्पून ऑयल कढ़ाई में रखें। एक तेज़पत्ता, चार इलायच, एक दालचीनी और चार लौंग ऐड कर रहे हैं। थोड़ा चला लेंगे। One tablespoon onion paste add कर रहे हैं। थोड़ा चला लेंगे। वन टेबलस्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च पेस्ट ऐड कर रहे हैं। अच्छी तरह भून लेंगे इसका कच्चापन जाने तक।
वन टोमेटो पेस्ट ऐड कर रहे हैं। थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें सूखा मसाला ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून सब्जी मसाला, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। भून लेंगे। अब इसमें फाइव एम एल पानी ऐड कर रहे हैं। ढक के बॉईल कर लेंगे। अब इसमें चिकन बॉल ऐड करेंगे। ढक के पका लेंगे 10 से 15 मिनट। आप देख सकते हैं दोस्तों, chicken kofta कंप्लीट। दोस्तों, आप लोग भी इस तरह बनाएं, खाएं, खाने में वेरी वेरी टेस्टी। दोस्तों, मेरा रेसिपी ज़रूर पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करने में नहीं भूलिएगा। बगल में बेल आइकन है, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा, उससे नोटिफिकेशन मिल जाएगा आप लोगों के पास। चलाएंगे नए एक रेसिपी के संग, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।